system है जिसमें हम CCE में क्या है आपका curricular और co-curricular दोनों ही activities आपकी शामिल होती है scholastic और co-scholastic, मतब all activities एक तरह से हम हर एक पक्ष में बच्चे को जाचने कोशिश कर रहे हैं सिर्फ pen paper पे नहीं, सिर्फ percentage wise ही नहीं, हम चाह रहे हैं कि उसका aptitude, उसका attitude हम उसको हर एक पक्ष में, वो music में कितना अच्छा है, वो sports में कितना अच्छा है, वो क्या अच्छा कर सकता है section plus है, section curricular plus co-curricular कह लीजे आप, या holistic, holistic word तो इतना प्यार है, आपका national education policy हो आपका, चाहे CCE हो, development का chapter हो, हर जगा पे सरवांगियन, point जो है, यानि in all aspects, हम बच्चे को all aspects में, यानि सभी पक्षों में जाचने की बात कर रहे हैं, ना कि सिर्फ number देकर के एक ही पक्ष में, अगर हम इसको ऐसे देखें, इसमें CCE में भी, एक जो पहला C है, वो है continuous, continuous का मतलब होता है, लगातार, यानि continue रखेंगे हम किसी चीज़ को, है ना, during the whole year यह चलता रहे comprehensive का यहां पर मतलब होता है, कि in all aspects, तो यह basic बाते हैं, जो हमें पता है, यानि सभी पक्षों में, ठीक, तो हम यह कह सकते हैं, बच्ची की progress, achievement in all school activities, अगर हम इसको ऐसे देखें, तो curriculum के कुछ principles हो सकतना है, teaching process में, जिनको ध्यान में रखा जाए, यह extra में आपको discovery learning के लिए दिये गए है, exploratory learning से ही, जुड़ा हुआ है, यह exploratory learning के पास आना था, कि बच्चा engaged रहे, बच्चा information exchange कर पाए, empower कर पाए हम उसको, exhibit कर पाए, exhibition यानि प्रदर्शनी, जो भी उसने बहतर किया है, जैसे science create वगेरा होती है, teaching process का हिस्सा हो जाई, curriculum में चीज़ें इस तरह से design ह कि बच्चा engaged रहे, explanation की हम बात कर रहे हैं, तो यह ऐसकी छोड़ी-छोडी चीज़ें बीच में लगाती रहोंगी, जिनसे आपको थोड़ा साफ फायदा होता रहे है, जो आप नदर डालें, तो indirectly बहुत सारे questions आपके solve हो जाएंगे, इसमें किसी का नाम नहीं आएगा, ले explanation में तो आप उसको और बहतर तरीके से as a teacher, क्या कर पाते हैं, समझा पाते हैं, उससे जुड़ पाते हैं, exhibit में, फिर आप finally जो भी product है, मतब जो भी learning है, उसको प्रदर्शित करते हैं, अगर evaluation के triangle की हम बात करें, यह important है, अगर हम Mulyankan के triangle की बात करें, भी हम CCE की बात कर र क्या कहते हैं भी objectives को, बताइए, उद्देश है, ठीक, कि हम पढ़ा क्यों रहे हैं, उसके उद्देश है क्या है, एक तो यह चीज हो गई, फिर बाद में हम learning outcomes देखते हैं, कि वो उद्देश है किस हद तक अचीव हो पाए, वो objectives किस हद तक अचीव हो पाए, इसलिए भी ह झाल पाए, एक बाद में हो पाए, एक तक्या हम पाए.